अलो गाइस लेकर आया हूँ आपके लिए एक और न्यू व्लोक जिसमें मैं आपको दर्शन कराऊंगा भगवान स्री कृष्ण और सुधामा के मित्रता के मंदिर का भगवान स्री क्रीश ने अपने मित्र सुदामा के साथ यहाँ पर लकड़ी लेने आये थे तो वीडियो को पूरा देखने के लिए इन तक बने रहे तो चलते हैं सिदा मंदिर के अंदर पेले थोड़ा हार फुल खरीद ले नर्या लगर पत्ती ले ले मिल गई दुकान यहां से खरीद लिया तो हमने हार फुल खरीद लिया गाईस अब चलते हैं सिदे मंदिर में तो अब जैसे ही मंदिर के अंदर जाओगे सबसे पहले आपको स्री क्रिशन भगवान जूले पे बेठे दिखाई देंगे यहां भोछ सारे स्रद्धालू आते हैं मंदिर में और एक बच्ची बेठी हुई है यहां पर जो सबको तिलक निकाल रही है और यह भगवान स्री क्रिशन जूले पर बेठे हुए हैं यहां पर स्रद्धालू और सभी भाईगर इनको जूला जूलाते हैं तो चलो सबसे पहले स्री क्रिशन भगवान को जूला जूला लेते हैं जेहो कनया लाल की स्री माके विहारी जी को हम जूला जूला रहे हैं देखो स्री कनया लाल जूला जूल रहे हैं और चलो बच्ची से अपतिलक लगा लेते हैं तो चलो इधर एक कुंड बनाए, थोड़ा सा वो कुंड भी देख लें, उसके बाद स्री कृष्ण बाके विहारी जहां मंदिर के अंदर विराज मान है, उनके पास चलेंगे चलो इधर और भूम के बताता हूँ आपको यहाँ पर एक मठका सा रखा है, जिसमें पानी भरा हुआ है तो चलते हैं सिधा मंदिर में, अरे यार सोरी वो फूल रखना भूल गया था भगवान के पास, तो चलो अप स्री कृष्ण बगवान का अंदर जो दरबार में विराज मान है, उनको देख लेते हैं पेले टोकरी उठा लेते हैं फूल की अपनी तो गाइस काफी अच्छा लगता है यहाँ पर और जब जानमा अश्ट में होती है तब भूस सारे स्रद्दालू यहाँ पर आते हैं, बहुत सारी भीड होती हैं यहाँ पर तो चलो पंडित जी जय स्री कृष्णा तो गाइस देखो यह भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर है इनका एक मंदीर में विराज माने अंदर यह श्री कृष्ण भगवान और राधा मया यहाँ पर बेठी हुई है तो वाइस यह स्री कृष्ण और सुदामा की मित्रता कवाला मंदीर है यहाँ भगवान स्री कृष्ण ने सुदामा जी के साथ नक्री लेना आये थे और बच्चे मस्ते कर रहे हैं यहाँ पर और गाइज यह मंदीर महित्पूर के पास नारायना धाम गाउं में है तो बस इस वीडियो में यही तक सीमिते अब चलते हैं सिदा घर इस वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करें तो मिलते हैं जल्द नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बबाई झा झाल के के लिए यही वीडियोग लग्राइब करें नेस्ट था आए टेक की लिए